भारत में कॉमेडी फिल्मों को पारिवारिक फिल्म माना जाता है। यह अनुमान लगाने का कोई मतलब नहीं है कि वे बॉक्स ऑफिस पर असाधारण रूप से अच्छा प्रदर्शन करती हैं। इतना ही नहीं, रोमांटिक और कॉमेडी फिल्में लोकप्रियता चार्ट में समान रूप से बराबर हैं, जबकि आजकल कॉमेडी फिल्में ज्यादातर पलायनवादी प्रकृति की होती हैं। पुराने जमाने की कुछ बेहतरीन फिल्मों में बेहतरीन कहानी होती थी, फिर भी आज भी अच्छी कॉमेडी फिल्में बनती हैं। हमने बॉलीवुड के इतिहास की 10 सबसे मजेदार फिल्मों की सूची बनाई है। इनमें से कोई भी फिल्म देखें और हम गारंटी देते हैं कि आप निश्चित रूप से गुदगुदाएंगे और हंसी से लोटपोट हो जाएंगे। पेट में दर्द शुरू हो गया। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अभी तक तुमने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो दोस्तों, पहले नंबर पर फिल्म आती है बधाई दो, जिसके निर्देशक हैं हर्षवर्धन कुलकर्णी और इसमें कलाकार राजकुमार राव, भूमि पेडनेकर है। भूमि पेडनेकर और राजकुमार राव जैसे प्रतिभाशाली अभिनेताओं के साथ हमारी स्क्रीन पर छा जाने के बाद यह आश्चर्य की बात नहीं है कि बधाई दो एक जरूरी फिल्म थी। लेवेंडर विवाह की कहानी को संवेदनशील तरीके से बयान करने का विचार बहुत बढ़िया था, साथ ही साथ सौम्य हास्य भी था और इसने दर्शकों के दिलों को छू लिया। दूसरे नंबर पर फिल्म आती है डॉक्टर जी। इस फिल्म के निर्देशक हैं अनुभूति कश्यप और इसमें कलाकार हैं आयुष्मान खुराना, शेफाली शाह, रकुलप्रीत सिंह। बहुमुखी प्रतिभा के मामले में आयुष्मान खुराना को कौन हरा सकता है? 2022 में डॉक्टर जी ने एक और उपलब्धि हासिल की जब उन्होंने स्त्री रोग विभाग में एकमात्र पुरुष छात्र की भूमिका निभाई और उसके बाद जो पागलपन हुआ वह वाकई हंसी का पात्र था। समाज के लिए महत्वपूर्ण सबक से भरपूर एक मजेदार चित्रण को दर्शकों ने खूब सराहा। इसके बाद तीसरे नंबर पर फिल्म आती है गोविंदा नाम मेरा। इस फिल्म के निर्देशक हैं शशांक खेतान और कलाकार है विक्की कौशल, कियारा आडवाणी, भूमि पेडनेकर। व्यावसायिक सिनेमा कभी भी गलत नहीं हो सकता और गोविंदा नाम मेरा साल के अंत में सबसे मजेदार फिल्मों में से एक थी। विक्की कौशल, जिन्होंने गोविंदा वाघमारे की भूमिका निभाई है, उनकी पत्नी, गर्लफ्रेंड और फिर कोर्ट केस है जिससे जूझते हुए उन्हें अपनी जिंदगी को सुलझाना है, जिसके बाद बहुत सारी साजिशें और फिर हत्याएं होती हैं। संवाद अदायगी, कॉमिक टाइमिंग और बेहतरीन अभिनय ने इस फिल्म को मजेदार बना दिया। चारवें नंबर पर फिल्म आती है जुग जुग जियो, जिसके निर्देशक राज मेहता है और इसमें कलाकार अनिल कपूर, वरुण धवन, कियारा आडवाणी, नीतू कपूर, मनीष पॉल, प्राजक्ता कोली हैं। अनिल कपूर, वरुण धवन, कियारा आडवाणी, नीतू कपूर, मनीष पॉल और प्राजक्ता कोली जैसे कलाकारों से सजी इस फिल्म में कॉमेडी का तड़का खूब लगाया गया है।
प्यार, खुशी और पारिवारिक संबंधों पर आधारित ये फिल्म एक शादी के साथ सामने आने वाली हर चीज पर आधारित है, जो पूरी तरह से मनोरंजक है। शानदार प्लेलिस्ट और मजेदार परिस्थितियों ने इसे पिछले साल बॉलीवुड की सबसे बेहतरीन कॉमेडी फिल्मों में से एक बना दिया। इसके बाद पांचवें नंबर पर फिल्म आती है गुड न्यूज, जिसके निर्देशक राज मेहता और इसमें कलाकार करीना कपूर, कियारा आडवाणी, अक्षय कुमार और दिलजीत दोसांझ हैं। यह कॉमेडी ऑफ एरर दो बिल्कुल विपरीत जोड़ों की कहानी है, जो अपने आईवीएफ उपचार के दौरान गड़बड़ी में फंस जाते हैं और इसके बाद जो होता है वह हंसी का दंगा होता है। वरुण बत्रा, अक्षय कुमार और दीपू बत्रा, करीना कपूर एक हिप शहरी युगल हैं, जबकि हनी बत्रा, दिलजीत दोसांझ और मोनिका बत्रा, कियारा आडवाणी पारंपरिक खुशमिजाज जोड़ी की भूमिका निभाते हैं। उनके बीच की बातचीत मजेदार है और अंत में दिल को छू लेने वाली भी। बेहतरीन अभिनय और सबसे मजेदार क्षणों के साथ गुड न्यूज निश्चित रूप से एक अच्छा समय बिताने का वादा करती है। और इसके बाद छहवें नंबर पर फिल्म आती है बरेली की बर्फी, जिसके निर्देशक अश्विनी अय्यर तिवारी और कलाकार कृति सनोन, राजकुमार राव, आयुष्मान खुराना और पंकज त्रिपाठी है। यह फिल्म प्रतिभा और बहुमुखी प्रतिभा का प्रतीक है, जिसमें कई अच्छे कलाकार एक साथ काम कर रहे हैं। कथानक हल्का फुल्का और मधुर है, जिसमें कई हास्यपूर्ण क्षण हैं जो आपको हंसाएंगे और मुस्कुराएंगे। एक किताब पढ़ने के बाद जो उसकी जिंदगी बदल देती है, कृति सनोन द्वारा अभिनीत बिट्टी लेखक से मिलने को अपना मिशन बनाती है। उसकी खोज उसे एक जंगली सवारी पर ले जाती है, जो रोमांस, मनोरंजन और दिल को छू लेने वाले पलों से भरपूर है, जो इसे उन लोगों के लिए एक आदर्श घड़ी बनाती है जो रोमांटिक कॉमेडी का आनंद लेते हैं। इसके बाद सातवें नंबर पर फिल्म आती है सिम्बा और इसके निर्देशक रोहित शेट्टी है और कलाकार रणवीर सिंह, सारा अली खान है। अगर आप बिना दिमाग लगाए कमर्शियल पॉट बॉयलर कॉमेडी की तलाश में हैं तो सिम्बा आपके लिए सबसे सही फिल्म है। आप अपने दिमाग और बुनियादी तर्क को पीछे छोड़कर एक्शन, कॉमेडी और मेलोड्रामा से भरी फिल्म का आनंद ले सकते हैं। फिल्म भ्रष्ट पुलिस अधिकारी संग्राम के इर्द गिर्द घूमती है, जिसका किरदार रणवीर सिंह ने निभाया है, जो नियमानुसार कुछ नहीं करता। हालांकि एक अपराध उसके दिमाग में आता है और उसका रवैया पूरी तरह बदल जाता है। वह इस स्थिति से कैसे निपटता है, यह मजेदार संवादों, अतिनाटकीय एक्शन दृश्यों और सीटी बजाने लायक गानों के साथ एक कॉमेडी सवारी है। एक एक्शन कॉमेडी जिसे हर किसी को देखना चाहिए। इसके बाद आठवें नंबर पर फिल्म आती है भूल भुलैया, जिसके निर्देशक प्रियदर्शन है और कलाकार अक्षय कुमार, विद्या बालन, राजपाल यादव, अमीषा पटेल। अगर आप कुछ पुराने हॉरर कॉमेडी देखने के मूड में हैं तो भूल भुलैया आपके लिए सबसे सही फिल्म है। Bollywood की आम कॉमेडी फिल्मों से अलग इस फिल्म की कहानी काफी दमदार और मनोरंजक है और इसमें हास्य भी है। कहानी विद्या बालन के इर्द गिर्द घूमती है, जो अपने पति के साथ अपने अंधविश्वासी शहर में अपने पैतृक घर लौटती है। आखिरकार चीजें गलत होने लगती हैं और वे समस्या को सुलझाने के लिए अक्षय कुमार को बुलाते हैं और निश्चित रूप से कॉमेडी की एक श्रृंखला शुरू हो जाती है। और इसके बाद नौवें नंबर पर फिल्म आती है भूल भुलैया दो, जिसके निर्देशक हैं अनीस बज्मी और कलाकार हैं कार्तिक आर्यन, कियारा आडवाणी, तब्बू, राजपाल यादव। दूसरी किस्त में कार्तिक आर्यन और कियारा आडवाणी हैं और यह काले जादू की थीम पर आधारित है। राजपाल यादव और कार्तिक आर्यन ने अपनी बेहतरीन कॉमेडी टाइमिंग से कॉमेडी में चार चांद लगा दिए हैं। कुल मिलाकर जब आप एक मजेदार और हंसी मजाक वाली फिल्म देखने के मूड में हो तो आपको दोनों ही फिल्में जरूर देखनी चाहिए। इसके बाद दसवें नंबर पर फिल्म आती है मुबारकां, जिसके निर्देशक अनीस बज्मी है और कलाकार अनिल कपूर, अर्जुन कपूर, इलियाना डिक्रूज, अथिया शेट्टी, नेहा शर्मा है। एक बेहतरीन मनोरंजक फिल्म, यह क्लासिक कॉमेडी एक पारिवारिक मनोरंजन के आजमाए हुए और परखे हुए फॉर्मूले पर आधारित है, जिसमें दमदार संवाद और बढ़िया संगीत और अभिनय है। कहानी जुड़वां भाइयों के सफर और कुछ गलतफहमी के कारण होने वाली कॉमेडी की अव्यवस्था पर आधारित है। अनिल कपूर की कॉमेडी टाइमिंग कमाल की है और बाकी कलाकारों ने भी बढ़िया काम किया है। Bollywood में कॉमेडी फिल्मों में थोड़ी ज्यादा मेलोड्रामा होने के बावजूद यह फिल्म उन पलों के लिए जरूर देखनी चाहिए जो आपको वाकई हंसा हंसा कर लौटपोट कर देंगे। दोस्तों, यह थी Bollywood की 10 कॉमेडी फिल्में। आपको इनमें से कौन सी फिल्म सबसे अच्छी लगती है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। दोस्तों, वीडियो खत्म करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अभी तक तुमने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।